पिली भीज से वरुन गांधी का टिकट कट गया, सुल्तानपूर से उनकी मा मेंका गांधी चुनाओ लड़ी है, वो बीजेपी की उमीदवार है, ऐसे में मेंका गांधी नाराज है, ऐसी यटकले आ रही थी, वरुन गांधी का गुस्ता कप फट पड़ेगा, ये लोगों को खामोश रहे वरुन या चुपी तोड़ी है एक खुला खत अपने पिली भीत की जनता को लिका है खुले खत में उन्होंने कुछ बातें दोराई है अपने बच्पन जब तीन साल के थे तो पहली बार पिली भीत आये था अपनी मा का हाथ की उंगली पकड़के और अब तक ज खोटा बच्चा याद आ रहा है जो अपनी मा की उंगली पकड़ 1983 में पहली बार पिली भीत आया था और उसे तब पता नहीं था इतने चोटे बच्चे को पता भी नहीं होता है कि एक दिन ये धरती उसकी कर्म भूमी और यहां के लोग उनका परिवार बन जाएंगे यान प्ली भीत की जनता के लिए आवाद उठाई है लेकिन सबसे जो बड़ा उन्होंने जो जो बात कही है हो एक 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 सांसत के तौर पर भले ही उनका कारेकाल समाप्त हो रहा हो लेकिन प्ली भीत से रिष्टा अंतीम शांस तक खतम नहीं होगा यानि पिलीभीत की जनता से जो रिष्टा है उनका जिसकी वो बार बार बात कर रहे हैं जब वो छोटे बच्चे थे तब से लेकर अब तक की उस रिष्टे को वो हमेशा उसके लिए प्रतीबद रहेंगे और उनके घर के दरवाजे पिलीभीत की जनता के लिए हमेशा खुले रहे और दूसरी बात उन्होंने कही है कि वो राजनीती में आये थे आम आदमी की आवाज उठाने और पिलिभीत की जंता को यह कह रहे हैं कि आम आदमी के लिए आवाज आने वाले दिनों में भी उठाते रहेंगे बले ही उसके लिए उन्हें कोई भी कीमत क्यों न चुकानी यह वो सकता है कि उन्होंने इचारा किया है कि जंता की आवाज उठाने के लिए उनको वो किसी खिलाफ नहीं बोल रहे हैं लेकिन वो जंता की आवाज उठा रहे हैं उसी की किवत उन्हें पिलिभीत के टिकट से चुकानी पड़ी है इसलिए अब उन्होंने सीधे सीधे कहा है कि राजनीती की गुना भाग से उलग उनका पिलीभीत से रिष्टा रहा है तो कुल मिलाकर उनकी जो छोटा सा खुला खथे पिलीभीत की जनता के नाम उससे दो चीज़ें साफ हो रही है पहला वो कोई बवाल नहीं होने वाला जि तीसरा उन्होंने कहा है जो इशारा किया है कि वो राजनीती से सन्यास नहीं लेने वाले उनके घर के दरवाजे पिलीभीत की जनता के लिए खुले हुए है और चौथा और जो सबसे महतवपूर्ण है उन्होंने इशारों में जता दिया है जताने की कोशिश की है कि उनको सजा मिली है इस बात की कि वो आमादी के लिए आवाज उठा रहे थे और इसके लिए वह आनुवाले दिनों में पतिबद रहेंगे यानि अभी वरुन की राजनीती मुझे लगता है भी आने वाले दिनों में बागी रहेगी और आगे क्या-क्या करते है वरुन कांधी यह कोशिश नहीं की है मेंका और वरुन मेंका सुल्दानपूर से और वरुन शांती से मुझे लगता है फिलहाल इस चुनाओं के लिए अन्हें अपने कदम वापस खीच लिए है